नमस्कार, CineMahaul में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने अभी तक CineMahaul सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करें, दूसरों के साथ शेयर करें सिनेमा से संबंधित बातों के लिए। आज हमारे साथ जवरीमल पारख साहब हैं, उनकी नई किताब आई है, आ, हम उसी किताब की चर्चा करेंगे। तो क्या है सर वो नई किताब और कहाँ से आई है?
अजय जी, ये किताब है साहित्य, कला और सिनेमा अंतःसंबंधों की पड़ताल। ये इसी वर्ष 2024 में प्रकाशित हुई है वाम प्रकाशन के यहाँ से। ये किताब जो लिखने का मेरा मकसद रहा है वो यह है कि पिछले चार दशकों से जो मैं सिनेमा पर लिखता रहा हूँ या मीडिया पर लिखता रहा हूँ, उस लेखन के माध्यम से या उस लेखन का जो मेरा अनुभव रहा है उसमें सिनेमा के बारे में ख़ास तौर पर मुझे हमेशा ये महसूस हुआ कि जो सिनेमा पर लिखते हैं वो सिनेमा माध्यम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकर उसकी समझ विकसित कर नहीं लिखते, बल्कि सिनेमा का जो एक सामान्य दर्शक पर प्रभाव पड़ता है उसी तरह की प्रेरणा से प्रेरित होकर वो लिखते हैं। और एक तरह से चूंकि अगर वे उपन्यास पढ़ते रहे हैं, कहानियाँ पढ़ते रहे हैं, तो उनके लिए महत्वपूर्ण सिर्फ सिनेमा के अंदर, फिल्म के अंदर उसकी कहानी भर होती है और वे कहानी की समीक्षा करते हैं। जो मेरे लिए मैं समझता हूँ कि वो सिनेमा को देखने का या सिनेमा को समझने का सही तरीका नहीं है। अगर आपको सिनेमा को समझना है तो सबसे पहले सिनेमा जो एक कला माध्यम है उस कला माध्यम की विशिष्टताओं को समझना जरूरी है। ये मैंने अनुभव इस रूप में भी किया कि एक अध्यापक के तौर पर हमारे पास में ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी आते थे जो सिनेमा पर शोध करना चाहते थे, और जो सिनेमा पर शोध करना चाहते थे उनकी भी सिनेमा माध्यम के बारे में कोई जानकारी नहीं होती थी, न वे कोई जानकारी जुटाने की कोशिश करते थे। वे सिर्फ उनका भी पर्पज यही होता है, जैसे उदाहरण के लिए साहित्य और सिनेमा का तुलनात्मक अध्ययन, ये एक बहुत ही प्रिय विषय रहा है शोध का। तो वो क्या करते हैं कि जैसे प्रेमचंद पर, प्रेमचंद की कृतियों पर कितनी फिल्में बनी हैं, तो एक तरफ प्रेमचंद की कहानियां ले ली, उपन्यास ले लिए, प्रेमचंद की उन रचनाओं पर बनी हुई फिल्म ले ली, फिर तुलना करके रख दिया। लेकिन माध्यम के रूप में, कला माध्यम के रूप में जब एक कहानी, जैसे मान लीजिए शतरंज का खिलाड़ी है, तो शतरंज का खिलाड़ी एक कहानी जो शब्दों के माध्यम से व्यक्त की थी प्रेमचंद ने, वो जब फिल्म के माध्यम से सामने आई, और वो भी सत्यजीत रे जैसे महान फिल्मकार के माध्यम से, तो केवल उस कहानी में क्या बदलाव किए गए यह महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण यह है कि वे बदलाव क्यों किए गए, किस तरह से परिवर्तन हुए उसमें, ये भी जानना जरूरी है। क्या उस बदलाव में केवल माध्यम का अंतर ही महत्वपूर्ण है या और भी चीजें उसमें अपनी भूमिका अदा कर रही है, ये समझना जरूरी है। और इसलिए मुझे लगता है कि सिनेमा माध्यम की समझ उन लोगों के लिए बहुत जरूरी है जो सिनेमा पर गंभीर काम करना चाहते हैं, उसकी समीक्षा करना चाहते हैं, उस पर अध्ययन करना चाहते हैं, उस पर आगे काम करना चाहते हैं, उनको सिनेमा की समझ होनी चाहिए। इस दृष्टि से मैंने इस किताब को तैयार किया है। मैं थोड़ा सा आपको अगर ठीक समझे तो मैं इस इसका परिचय दे दूं कि इस किताब में क्या क्या है।
जी बिल्कुल।
दरअसल इस किताब के अंदर कुल चार खंड है और इन चार खंडों में कुल चौदह अध्याय हैं।
हम्म। हम्म।
पहला खंड है वो साहित्य और सिनेमा का सैद्धांतिक पक्ष है, जिसमें मैंने चूंकि साहित्य और सिनेमा दोनों को लिया है मैंने, इसलिए ये जो पहला खंड है साहित्य और सिनेमा सैद्धांतिक पक्ष, इसमें मैंने चार अध्याय रखे हैं, जिसमें भाषा और जन संप्रेषण, यानी कि भाषा जन संप्रेषण में क्या भूमिका अदा करती है उसे समझना है ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में।
हम्म।
फिर साहित्य और सिनेमा, माध्यम और कला का अंतर, यानी कि साहित्य कैसे अलग है और सिनेमा कैसे अलग है, एक माध्यम के रूप में भी और एक कला के रूप में भी, इसके अंतर को समझना, ये बुनियादी चीज है। अगर आप किसी साहित्यिक कृति पर बनी हुई फ़िल्म पर विचार करना चाहते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप ये समझें कि साहित्य क्या है और सिनेमा क्या है और दोनों अलग अलग कैसे है और दोनों एक दूसरे से जुड़ते कैसे हैं। तीसरा है जनसंचार माध्यम और साहित्य, कि साहित्य जब जनसंचार माध्यमों के के द्वारा सामने आता है, जैसे आप एक गीत है, जिस गीत को आप शब्दों में पढ़ते हैं और उसी गीत को आप रेडियो पर सुनते हैं, उसी गीत को आप किसी फ़िल्म में देखते हैं तो ये जो तीन अलग अलग माध्यम है, उन अलग अलग माध्यम में वह गीत किस तरह का असर पैदा करेगा और उस असर में क्या अंतर होगा, इसे समझना भी ज़रूरी है। और चौथा है साहित्यिक रचनाओं का सिनेमाई रूपांतरण। साहित्यिक रचनाओं को जब सिनेमाई रूपांतरण करते हैं तो वो किस तरह के, वो रूपांतरण को कौन कौन सी चीज़ें प्रभावित करती है, इसको समझने की ज़रूरत है। तो ये एक पहला खंड है। दूसरा खंड है, उसमें दो ही अध्याय हैं, जिसमें मैंने प्रगतिशील आंदोलन और लोक परंपराओं पर विचार किया है कि किस तरह से प्रगतिशील आंदोलन ने हमारे खास तौर पर हिंदी के शुरुआती जो सिनेमाई दर्शक हैं, उनको प्रभावित किया है। यह नहीं भूलना चाहिए कि 1930 से जब प्रेमचंद पहली बार सिनेमा में आए, ठीक उसी समय रविंद्रनाथ की भी उसमें दिलचस्पी हुई और इसी तरह से और कई साहित्यकारों ने सिनेमा में रुचि लेना शुरू किया, कई कलाकारों ने लेना शुरू किया और वे सब 1936 में बनी हुई स्थापित प्रगतिशील लेखक संघ से प्रभावित थे। उनमें से कई सारे इप्टा में सक्रिय थे। तो उनका क्या प्रभाव हुआ, उस प्रभाव को जानना जिससे सिनेमा की एक खास तरह की परंपरा बनी। इसी तरह से लोक कलाओं से सिनेमा का क्या संबंध है, आमतौर पर हम इस बात की तरफ़ ध्यान नहीं देते। सिनेमा ने एक तरह का लोक सृजन भी किया है। सिनेमा एक ऐसा माध्यम है जो गाँवों से जो लाखों लाख लोग आकर शहर में बसे और जिनका अपनी लोक कलाओं से संबंध लगभग टूट गया था, उसको एक तरह से उस लोक कला की जो उनका आस्वादन था, उसकी जो भूख थी, वो सिनेमा ने कहीं न कहीं पूरी की है। मैं सिर्फ़ एक छोटा सा उदाहरण देकर इस बात को कहना चाहता हूँ कि जैसे लोक कला में लोक गीतों का बड़ा महत्व होता है और लोक गीतों को गुनगुनाते रहते हैं गाँव के लोग, वो उनके हृदय से जुड़ा होता है, उनकी भावनाओं से जुड़ा होता है। हिंदी सिनेमा में जो हिंदी के गीत है वो भी उसी तरह की भावनाओं से जुड़े होते हैं। वो उनके दुखों को, उनके दर्द को, उनकी खुशियों को, इन सबों को व्यक्त करने के माध्यम बनते हैं। और ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे विदाई के गीत होते हैं, विवाह के गीत होते हैं, बिछुड़ने के गीत होते हैं, कई तरह के गीत मिलेंगे आपको, माँ के गीत, बच्चों के गीत, ये सब गीत जो है कहीं ना कहीं उस लोक भावनाओं को अभिव्यक्त करने के माध्यम बनते हैं। इसके बाद में तीसरा खंड है वो सिनेमा का कला पक्ष है। इसमें मैंने सिनेमा के जो खास खास पक्ष है, सभी को नहीं ले सकता था मैं, लेकिन जो बुनियादी पक्ष है, जैसे ए, पहला अध्याय सिनेमा में दृश्यात्मकता, मतलब सिनेमा एक दृश्य माध्यम है, इसलिए यह समझना कि दृश्य होता क्या है और वो दृश्य कैमरे के द्वारा कैसे लिया जाता है और वो किस किस तरह से उसका असर पड़ता है, ठीक है।
हम्म।
तो वो जो दिखाना, जैसे मुगले आजम के अंदर वो दृश्य आप याद करें कि जब सलीम और अनारकली दोनों बैठे हुए हैं और उसी समय घोषणा होती है कि बादशाह अकबर आ रहे हैं और वो डर कर अनारकली वहां से भागती है, फिर सामने से अकबर को आता हुआ देखती है तो वापस लौटती है और आके सलीम के गले लिपट जाती है और वो उसके गले में जो माला पहनी हुई है उसके हाथ में आ जाती है, बेहोश होकर गिर जाती है और माला के दाने बिखर जाते हैं। अब आप पूरे में देखिएगा कोई शब्द नहीं है वहां पर, वो सिर्फ दृश्य है, लेकिन वो दृश्य इतना प्रभावशाली है, वो उस, उस प्रभावशाली दृश्य में आप देखें, अगर हम संपादन की भाषा में कहें, लॉन्ग शॉट है उसमें, मिडिल शॉट है, क्लोजअप है और फिर पार्श्व संगीत भी है। और आप देखेंगे कि उसमें कुछ ध्वनियों का भी इस्तेमाल किया। ये सब मिला के एक ऐसा प्रभाव पैदा करते हैं जो अगर इसी दृश्य को केवल शब्दों में लिखना हो संभव ही नहीं है, नहीं लिख सकते आप। उसे सिर्फ देख कर ही उसका आस्वादन ले सकते हैं, देख कर ही उसका आनंद ले सकते हैं। तो ऐसी कई चीजों का मैंने इसका विश्लेषण किया है। अभिनय कला, निश्चित रूप से सिनेमा में कलाकार की बहुत बड़ी भूमिका होती है। अभिनय क्या है, अभिनय का क्या मतलब है? अभिनय का मतलब संवाद बोलना नहीं है। अभिनय का मतलब केवल स्थूल किस्म के भावों की अभिव्यक्ति करना नहीं है। अभिनय का मतलब है कि बहुत सूक्ष्म, बहुत जटिल भावों को भी समझकर उसे व्यक्त करने की क्षमता। तो इसी तरह से एक अध्याय उससे संबंधित है, एक अध्याय ध्वनि प्रभाव और पार्श्व संगीत पर है, एक अध्याय जो है संवादों की भाषा और संवाद अदायगी पर है, एक सिनेमा में गीत और संगीत की भूमिका, क्योंकि हिंदी सिनेमा पर बात करें और गीत और संगीत की, मैं उन लोगों में नहीं हूँ जो मानते हैं कि गीत और संगीत एक तरह से यथार्थ को रोकते हैं।
हम्म।
नहीं, मेरा अपना मानना है कि गीत और संगीत यथार्थ को और अधिक प्रभावी रूप में पेश करने में, अधिक ज़्यादा बेहतर ढंग से संप्रेषण करने में भूमिका अदा करते हैं। उसके बाद में अंतिम अध्याय है जिसमें विश्व साहित्य, भारतीय साहित्य और हिंदी साहित्य की उन कृतियों की संक्षिप्त चर्चा की गई है जो सिनेमा के माध्यम से बाद में सामने आई। तो इस तरह से ये किताब जो है, मेरा अपना विचार है कि उन सब के लिए जो सिनेमा को गंभीरता से लेते हैं और जिन्हें यह अवसर नहीं मिला है कि वो सिनेमा माध्यम को बहुत बारीकी से और गहराई से समझ सकने के, कम से कम उन्हें इस किताब को पढ़ने के बाद में फ़िल्म देखते हुए ये ध्यान दें वो कि कौन कौन से पक्ष हैं सिनेमा के जिसको गंभीरता से लेने की ज़रूरत है। अभिनय की तरफ़, पार्श्व संगीत की तरफ़, संवाद की तरफ़, दृश्य के पूरे रूप की तरफ़, क्यों लॉन्ग शॉट का इस्तेमाल किया गया है, क्यों दूसरे तरह के शॉट का, संपादन की तरफ़, इसमें भूमिका में संपादन की भी चर्चा है कि किस तरह से संपादन के द्वारा प्रभाव पैदा किया जाती है, वीएफएक्स के बारे में, ये सब चीज़ें इसमें बहुत, बहुत ये किसी फिल्मकार के लिए नहीं है ये किताब, ये उन लोगों के लिए है जो फ़िल्म को गंभीरता से समझना चाहते हैं और गंभीरता से समझकर अपनी फ़िल्मों को देखने की अपनी दृष्टि को और परिपक्व करना चाहते हैं, उनके लिए ये किताब मेरा ख्याल है कि उपयोगी साबित होगी।
जी, इसका पिछला हिस्सा भी दिखा दें किताब का।
हाँ,
जी, और क्या मूल्य है इसका?
इसका मूल्य सात सौ पचास रुपये है, चार सौ आठ पेज की है।
हम्म।
किताब का मूल्य थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन जो गंभीर पाठक है शायद इतना खर्च कर पाएँगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ।
हम्म। आपने बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं, उन पुस्तकों का क्या रिस्पॉन्स रहा, कैसे लोग उन्हें पढ़ते हैं, क्या सचमुच में हिंदी सिनेमा के दर्शक, पाठक, शोधार्थी ऐसी किताबें कंसल्ट करते हैं, पढ़ते हैं?
देखिए, इसके बारे में कुछ तथ्य है। जैसे मेरी पहली सिनेमा से संबंधित किताब जो है उसका नाम है लोकप्रिय सिनेमा और सामाजिक यथार्थ।
ये 2001 में पहली बार प्रकाशित हुई, ठीक है। और उसके बाद में एक दूसरी किताब मेरी 2006 में प्रकाशित हुई, सिनेमा का, हिंदी सिनेमा का समाजशास्त्र। और तीसरी किताब मेरी प्रकाशित हुई साझा संस्कृति, सांप्रदायिक आतंकवाद और हिंदी सिनेमा। ये जो दोनों किताब, तीनों किताबें जो है, इनकी दूसरे संस्करण छप चुके हैं। इसका मतलब पढ़ते हैं तभी छपे होंगे, ठीक है। और ये किताबें आज वाले युग में नहीं है कि पचास सौ प्रति ही छपी हो, नहीं, इनकी ज़्यादा प्रतियाँ छपी है। मेरे ख्याल सबों की छः सौ सात सौ प्रतियाँ छपी है। वैसे हिंदी में प्रकाशक बताते नहीं है कि वास्तव में कितनी किताबें छपी है वगैरह, लेकिन इनके दूसरे संस्करण उन्हीं के द्वारा कहने पर मैंने दूसरे संस्करण की भूमिकाएँ वगैरह लिखी है और ये तीनों किताबें जो है इनके दूसरे संस्करण आ गए हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि प्रकाशक भले कुछ न बताएँ, क्योंकि प्रकाशकों से बात कीजिए तो वो यही कहते हैं, अरे आजकल कहाँ किताबें बिकती है, कौन खरीदता है, बहुत धीरे धीरे। लेकिन मेरा अपना विचार है कि मैं जहाँ भी जाता हूँ, विद्यार्थियों से बात करता हूँ या जो फिल्म प्रेमियों से, जो हिंदी में खासतौर पर जिन्हें रुचि रहती है पढ़ने की, वो ये जरूर कहते हैं कि हमने आपकी किताब पढ़ी है या हमारे पास वो किताब है आपकी। तो इसलिए मुझे लगता है, और एक और कारण है जिसके कारण भी मुझे थोड़ा विश्वास है और जिसके कारण मैं लिखता रहा हूँ कि हिंदी की पत्रिकाएँ और हिंदी के प्रकाशक मुझे लगातार इस बात के लिए कहते रहते हैं कि साहब हमारे लिए कुछ लिखिए, सिनेमा पर कुछ लिख के दीजिए। <coughs> सॉरी, पिछले करीबन 40 साल से ज़्यादा हो गए मुझे सिनेमा पर लिखते हुए, और इन 40 साल में कभी भी ऐसा अवसर नहीं आया जब मेरे पास हर समय दो तीन ऑफर नहीं रहे कि आप हमारे लिए कुछ लिखिए या हमें किताब दीजिए। तो इससे मुझे लगता है कि एक सिनेमा पर मैं जो भी लिख रहा हूँ, जैसा भी लिख रहा हूँ, वो कहीं ना कहीं पसंद किया जाता है, क्योंकि प्रकाशक तो तभी तैयार होगा ना जब उनके पास ये सूचनाएँ आएगी कि अगर आप इनकी किताब छापें तो काफी लोकप्रिय हो।
हाँ बिल्कुल।
तो ये है। तो ये तीन किताबें मेरी 2012 तक छपी। उसके बाद में तीन किताबें और आई है, जिसमें से एक किताब जिसकी मैं पहले चर्चा कर चुका हूँ, उसके अलावा एक किताब मैंने भूमंडलीकरण और समसामयिक यथार्थ के संदर्भ में सिनेमा पर बात की थी, और एक बदलते यथार्थ की अभिव्यक्ति सिनेमा में कैसे हुई, ये दोनों किताबें बाईस, इक्कीस, बाईस, तेईस में ये तीन किताबें आई है। तो अब तक सिनेमा पर छह किताबें मेरी आ चुकी है, और एक किताब जो लगभग तैयार है और मेरी ख्याल इस महीने में छपने के लिए जा सकती है। वो एक तरह से इस किताब का अगला भाग है। अगला भाग इस अर्थ में है कि उसमें मैंने 18 लेख शामिल किए हैं जो 18 फिल्मों फिल्मों पर है, जो साहित्यिक कृतियों पर है, ठीक है ना।
बहुत अच्छा।
जिसमें जैसे रविंद्रनाथ की चारुलता का फिर पथेर पांचाली, गरबाई, इसी तरह से you are Anant मूर्ति का जो उपन्यास संस्कार है उस पर गिरीश कर्नाड और ने जो फिल्म बनाई थी वो गिरीश कर्नाड उसमें नायक है। इसी तरह से हिंदी में साहब बीबी और गुलाम, काबुली वाला, आनंद मठ, शतरंज के खिलाड़ी, जुनून, ये क्या नाम है मणि कौल की फिल्म, उसकी रोटी, सारा आकाश, ऐसे करके अठारह मैंने फिल्में ली है और वो तैयार है, मतलब उसमें बस उसे एक बार पढ़ना है, पढ़ के फिर किसी प्रकाशक को दे देना है। एक तरह से जिन फिल्मों की चर्चा इस किताब में है उन फिल्मों पर, उन साहित्यिक कृतियों पर बनी हुई फिल्मों की एक विस्तृत विश्लेषण है, तो उसमें तीसरी कसम भी शामिल है। तो इस तरह से वो एक किताब है। और बहुत सारी साहित्यिक कृतियों पर कुछ लेख लिखे हुए हैं, आधे अधूरे हैं, कुछ लगभग पूरे हैं, लेकिन उनको शामिल मैंने नहीं किया है। अगर मौका लगा तो ये किताब शायद भी उस तरह की और हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी महत्वपूर्ण फिल्में अब भी छूटी हुई है, लेकिन सब काम तो हो नहीं सकते चाहिए।
<laughs> नहीं नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया इस किताब के बारे में जानकारी देने के लिए। और मुझे उम्मीद है मैं नीचे किताब के डिटेल्स भर दूँगा जहाँ से आप इस किताब को मंगवा सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया पारख साहब, और हम लोग फिर मिलेंगे। जी।
Thank you.